हेलो दोस्तों, देखो सीखो विद वीके सिंह में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज हम भारतीय संविधान का प्रैक्टिस सेट दो सॉल्व करेंगे, ठीक है। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब, और बगल में एक बेल आइकन होगा, घंटी होगी, आप उसे दबा दीजिए, ठीक है, जिससे मैं कोई भी प्रैक्टिस सेट लेके आऊँ तो आपको पता चलते रहे, ठीक है। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है उनको ऑलरेडी ये पता चलता होगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला नंबर क्वेश्चन लेते हैं। इस प्रैक्टिस सेट में हम 30 क्वेश्चन लेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन है उनको हम लेंगे, फिर उसके बाद आगे प्रैक्टिस इसको कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन लेते हैं, आप अपने आंसर देते रहिएगा और थोड़ा फास्ट चलेंगे हम, ठीक है। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश का अलिखित संविधान है? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस देश का अलिखित संविधान है। पहला नंबर क्वेश्चन है ये, A USA, B UK, C Pakistan और D Bharat. A B C D में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए कि किसका अलिखित संविधान है, ठीक है। पहला नंबर क्वेश्चन है ये, जल्दी कीजिए, जल्दी जल्दी हम चलेंगे। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा बी यूके, यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, दूसरा नंबर क्वेश्चन, भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन था या कौन थे, ठीक है। A doctor Bhimrao Ambedkar, B Rajendra Prasad, C doctor V N Roy, D Pandit Jawaharlal Nehru. तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। दूसरा नंबर क्वेश्चन है ये, इसका आंसर क्या हो सकता है? ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी कि बी, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन लेते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन, भारत के संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से वह शब्द कौन सा है जिसका समावेशन संविधान बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से नहीं किया गया था, ठीक है। ए समाजवादी, बी पंथ निरपेक्ष, सी गरिमा और डी निष्ठा। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। तीसरा नंबर क्वेश्चन के लिए क्या होगा आपका आंसर? जल्दी जल्दी चलेंगे हम, थोड़ा कमेंट में जल्दी जल्दी आप फास्ट करते रहिए कमेंट, क्या हो सकता है आंसर। तो चलिए बता दें, तीसरा नंबर क्वेश्चन का होगा आंसर सी, गरिमा जो है वो बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से नहीं किया गया था, ठीक है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन लेते हैं, संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? आदर्श प्रस्तावना में कौन सा इसमें से जो ऑप्शन है उसमें से शामिल नहीं किया गया था? ए स्वतंत्रता, बी समता, सी समाजवादी और डी न्याय। चौथा नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर, जल्दी से आप टाइप कीजिए।
ठीक है, जल्दी कीजिए। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी, समाजवादी जो है वो आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं था। ठीक है, नहीं किया गया था। तो, तो चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से वो दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवां संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन दो हैं। ठीक है, ए धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक, बी प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक, सी समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, और डी धर्मनिरपेक्ष और गणतंत्र। ठीक है, तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। पांचवा नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर? फाइव नंबर क्वेश्चन है ये, जल्दी कीजिए। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी, समाजवादी धन धर्मनिरपेक्ष। ठीक है, तो चलिए छठवां नंबर क्वेश्चन लेते हैं। छठवां नंबर क्वेश्चन में है, अनुच्छेद पहले की बात कर रही है, संविधान का अनुच्छेद एक भारत को घोषित करता है, क्या घोषित करता है? ए संघीय राज्यों के रूप में, बी अर्धसंघीय राज्यों के रूप में, सी एकात्मक राज्य के रूप में, डी राज्यों के संघ के रूप में। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, छठवां नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर, जल्दी से आप टाइप कीजिए। थोड़ा फास्ट चलेंगे हम, तीस क्वेश्चन हमें लेने हैं इसमें से, और जो लोग अच्छे से प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं तो दो से तीन बार आप वीडियो को प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है, जिससे आपको अच्छे से याद हो जाएगा। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा डी, राज्यों के संघ के रूप में। ठीक है, अनुच्छेद एक में है ये। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन लेते हैं, सेवेंथ नंबर। तो सातवां नंबर क्वेश्चन में है, भारतीय संविधान को अपनाया गया था, डेट बताना है। ठीक है, तो ए में है आपका 26 जनवरी 1950, बी में है आपका 26 जनवरी 1946, सी में आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और डी में है आपका 21 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। भारतीय संविधान को अपनाया गया था, सातवां नंबर क्वेश्चन है ये, जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए, क्या होगा answer A B C D में से। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। ठीक है, आठवां नंबर क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय संविधान की रचना निम्नलिखित में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा है? मतलब आपको बताना है कि भारतीय संविधान जो है उसमें उस पे जो ऑप्शन है उसमें से सर्वाधिक प्रभाव किसका है? ए ब्रिटिश संविधान का, बी संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान, सी आयरलैंड का संविधान, और डी आपका भारत सरकार अधिनियम 1935। किसका प्रभाव ज्यादा है आपको ये बताना है। ठीक है, तो जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। आठवां नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर?
तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा डी, भारत सरकार अधिनियम 1935 का सबसे ज्यादा प्रभाव है, मतलब सबसे ज्यादा इसी के आधार पर आगे चल भी रहा था जब तक हमारा संविधान गठित नहीं हुआ था, ठीक है। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप आंसर कर दीजिएगा। 9 नंबर क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, आपको बताना है संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे। A Sardar Vallabh Bhai Patel, B doctor Bhimrao Ambedkar, C sir Alladi Krishna Swami Aiyar, D Pandit Jawaharlal Nehru. A B C D में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। 9 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर? थोड़ा हम फास्ट चल रहे हैं, ठीक है, जल्दी जल्दी आप अपने आंसर टाइप करते रहिए, फिर आप लास्ट में स्कोर भी अपना बताइएगा। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा डी पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। चलिए 10 नंबर क्वेश्चन लेते हैं, ये बहुत सारे एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए आपको थोड़ा कुछ बता दें, मैं सारे प्रैक्टिस सेट में से जो भी इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा बार जो क्वेश्चन आए रहते हैं उनको मैं अलग करके फिर मैं आपके लिए लेके आता हूँ, और जो भी मैं आपको आंसर बताता हूँ वो पब्लिकेशन जो प्रकाशक है वो और जो आयोग है वो मानता है उसी को मैं आंसर बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए 10वां नंबर क्वेश्चन लेते हैं, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, मतलब कहाँ से, ठीक है। ए इंग्लैंड से, बी यूएसए से, सी कनाडा से और डी फ्रांस से। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए कि भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से अपनाई गई है। जल्दी से आप अपने आंसर दीजिए जिससे मैं आगे बढ़ूं। 10 नंबर क्वेश्चन है ये। तो चलिए बता दें, ये अपनाई गई है इंग्लैंड से, ठीक है। 11 नंबर क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय संविधान ने भारतीय महासंघ की योजना किसके संविधान से ली थी, ठीक है। आपको बताना है कि जो भारतीय महासंघ की योजना है वो किसके संविधान से ली गई है, ठीक है। ए संयुक्त राज्य America, B Canada, C Ireland और डी यूनाइटेड किंगडम यूके, ठीक है। तो ए बी सी डी में से आप अपना आंसर टाइप कीजिए कि भारतीय महासंघ की योजना किसके संविधान से ली गई है। जल्दी से आप अपना आंसर टाइप कीजिए, 11 नंबर क्वेश्चन है ये। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा बी कनाडा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, 12 नंबर क्वेश्चन, हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? एक बार रिपीट करता हूं मैं, 12 नंबर क्वेश्चन है, हमारे संविधान की न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? A England, B USA, C Canada और डी ऑस्ट्रेलिया। A B C D में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। 12 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर?
तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा बी, यूएसए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन। तो चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन लेते हैं। मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए निम्न में से किसी न्यायालय द्वारा क्या जारी किया जा सकता है? एक बार और रिपीट करता हूं मैं, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्न में से किसी न्यायालय द्वारा क्या जारी किया जा सकता है? ए डिक्री, बी अध्यादेश, सी समादेश या रीट भी बोलते हैं उसको, ठीक है, और डी अधिसूचना। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर दीजिए। तेरह नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर? थोड़ा फास्ट चल रहे हैं हम, इसके लिए सॉरी। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी, रीट जारी कर सकता है। ठीक है, और मैं बता दूं पांच तरह के रीट जारी करता है। ठीक है, समादेश भी बोलते हैं उसको। ठीक है, तो चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन लेते हैं। उच्च न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किस समादेश, मतलब रीट की बात कर रहा है ये, रीट को जारी करके किसी प्राधिकारी द्वारा न किया जा रहा कोई कार्य कराने के लिए बाध्य किया जा सकता है। ठीक है, मतलब कि जो कौन सा रीट है जो सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय जारी करता है जिससे कोई भी अधिकारी प्राधिकारी जो है वो कार्य करने के लिए बाध्य हो जाता है। ठीक है, ए उत्प्रेक्षण, बी बंदी प्रत्यक्षीकरण, सी परमादेश और डी अधिकार परीक्षा। ठीक है, तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर दीजिए। चौदह नंबर क्वेश्चन का क्या हो सकता है आंसर, जल्दी कीजिए, चौदह नंबर क्वेश्चन है ये। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी परमादेश। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन। तो चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय का वह रीट आदेश कौन सा है जो किसी प्राधिकार को रद्द करने के लिए लिया जाता है? एक बार और मैं रिपीट करता हूं, निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय का वह रिट कौन सा है, वह रिट आदेश कौन सा है जो किसी प्राधिकार को रद्द करने के लिए लिया जाता है? ए परमादेश रीट, बी उत्प्रेक्षण, सी अधिकार परीक्षा और डी बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक है, तो आपको बताना है एबीसीडी में से पंद्रह नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर। जैसा कि मैंने बताया था रीट पांच तरीके से जारी करता है, ठीक है, उसी पे सारे क्वेश्चन है, आगे आगे भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो पहले आप बताइए कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन का क्या हो सकता है आंसर। उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय द्वारा कौन सा रीट है जो प्राधिकार को रद्द करने के लिए लिया जाता है?
चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी, अधिकार परीक्षा रीट, ठीक है। तो चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से वह अधिकार कौन सा है जिसकी गणना भारत के संविधान में नहीं की गई है, लेकिन जिसे उच्चतम न्यायालय ने मौलिक अधिकार बताया है, ठीक है। ए निजता का अधिकार, बी विधि के समक्ष समानता, सी असदृशता का उन्मूलन और डी आपका है एसोसिएशन यानी कि संघ यूनियन बनाने का अधिकार। ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए कि कौन सा है जो भारत के संविधान में नहीं लिया गया है, फिर भी उच्चतम न्यायालय जो है उसको मौलिक अधिकार बताया है। सोलह नंबर क्वेश्चन के लिए क्या होगा आपका आंसर? फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये थोड़ा अटपटा सा क्वेश्चन है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी ये आया हुआ है इसलिए मैं इसको लिया हूँ। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा ए, निजता का अधिकार, ठीक है। चलिए अब बताइए, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रीट जारी की जा सकती है? अभी मैंने बताया है उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रीट जारी कर सकते हैं या जो करता है उसको आपको बताना है। ए दो, बी तीन, सी पांच और डी छह। सत्रह नंबर क्वेश्चन है ये। ए बी सी डी में से आप अपने आंसर दीजिए जल्दी से, जल्दी कीजिए। फिर हम अठारह नंबर क्वेश्चन लेंगे। तो चलिए बता दें, बहुत ही आसान है ये, सी, ठीक है, पांच तरह के रीट जारी करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा है? हृदय और आत्मा किसे कहा है? ए समानता का अधिकार, बी शोषण के विरुद्ध अधिकार, सी संवैधानिक उपचारों का अधिकार और डी धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए जल्दी से। अठारह नंबर क्वेश्चन का क्या हो सकता है आंसर? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार बहुत सारे एग्जाम में ये आ चुका है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की हृदय और आत्मा किसे कहा है। तो चलिए बता दें, इसका आंसर होगा सी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन। प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलती है? आपको बताना है, प्रेस मतलब कि ये बात कर रहा है मीडिया की, ठीक है। प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलती है? ए अनुच्छेद 19, बी अनुच्छेद 21, सी अनुच्छेद 14 और डी अनुच्छेद 16। तो आर्टिकल आपको बताना है कि किस आर्टिकल किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता है, ठीक है। ए बी सी डी में से आप अपना आंसर टाइप कीजिए। 19 नंबर क्वेश्चन है ये।
तीस क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट में, और जो लोग की प्रैक्टिस अच्छे से नहीं हो पा रही है या कुछ क्वेश्चन उन्होंने जल्दी से उनके ऑप्शन नहीं देख पाए हैं तो वो दो बार तीन बार आप वीडियो को देख सकते हैं या फिर आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए बता दें उन्नीस नंबर क्वेश्चन का होगा ए, यानी कि उन्नीस, अनुच्छेद नाइनटीन, ठीक है, आर्टिकल नाइनटीन। तो चलिए बीस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन में है, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी गई है? आपको बताना है कि अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी गई है। ए धर्म, बी जाति, सी कुल जनसंख्या, उस वर्ग की जनसंख्या का अनुपात, और डी रंग यानी कि वर्ण। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से कि अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी गई है। जल्दी कीजिए। तो चलिए बता दें ए धर्म के आधार पर, ठीक है। तो चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन द्वारा जोड़े गए? बहुत ही इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन द्वारा जोड़े गए? ए चालीसवें संशोधन, बी बयालीसवें संशोधन, सी चौवालीसवें संशोधन और डी पैंतालीसवें संशोधन। तो जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। कौन से संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया? जल्दी कीजिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा बयालीसवें संशोधन यानी कि बी, ठीक है। तो चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय संविधान के निम्नलिखित भागों में से जो भी भाग दिए गए हैं, ठीक है, किसी एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका का पार्थक्य का प्रावधान है। ए प्रस्तावना, बी मूल अधिकार, सी राजनीति संबंधी निर्देशक सिद्धांत और डी सातवीं तालिका। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से, ठीक है। जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। तो चलिए बता दें बाईसवें नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा राजनीति निर्देशक तत्व तो बोलते हैं उसको, संबंधी निर्देशक सिद्धांत, ठीक है। तो सी इसका आंसर होगा। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। राजनीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? ठीक है, एक चीज मैं बता दूं, राज्य नीति निर्देशक तत्व जो है वो राज्य के ऊपर है कि राज्य उसे करता है कि नहीं, ठीक है। वो किया गया था कि जब भी आपके राज्य अच्छे से डेवलप हो जाएंगे तो ये सब चीजें आप कर सकते हैं अपने राज्य के उत्थान के लिए, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है, क्वेश्चन वो नहीं है, क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि कितने वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देना अनिवार्य करने की आशा है, ठीक है। ए चौदह वर्ष, बी पंद्रह वर्ष, सी सोलह वर्ष और डी अठारह वर्ष। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर दीजिए। तेईस नंबर क्वेश्चन है ये, थर्टी क्वेश्चन लेंगे हम इस प्रैक्टिस सेट में।
तो जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। तेईस नंबर क्वेश्चन के लिए क्या होगा आंसर, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा ए, चौदह वर्ष तक के बच्चों को, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करने की बात की गई है? ठीक है, ए भारतीय संविधान की प्रस्तावना, बी मौलिक अधिकार भाग तीन में है, सी राजनीति निर्देशक सिद्धांत जो कि संविधान का भाग चार है, और डी भारतीय संविधान की अनुसूची, ये भी चार में है। तो आप जल्दी से बताइए कि किसमें भारत को कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करने की बात की गई है, किस भाग में? तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा सी, राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, हमारे संविधान में राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा कहाँ के संविधान से ली गई है? ठीक है, अब तो बात हो रही थी कि क्या क्या है उसमें, अब आपको बताना है कहाँ से ली गई है। तो बताइए, A USA, B Canada, C USSR, D Ireland. तो जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। पच्चीस नंबर क्वेश्चन का क्या होगा आंसर? ठीक है, जल्दी से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जिन लोगों का क्वेश्चन छूट जा रहा है दो से तीन बार आप वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा डी आयरलैंड, ठीक है। तो चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। भारत के संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति के कार्यालय में रिक्त को, मतलब जो खाली पद है, अवधि के भीतर भरा जाएगा, ठीक है। मतलब कितने अवधि के भीतर भरा जाएगा संविधान के अनुसार, ठीक है। ए एक मास मतलब एक महीना, बी छह मास, सी तीन मास और एक वर्ष डी, ठीक है। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। छब्बीस नंबर क्वेश्चन का क्या हो सकता है आंसर, जल्दी कीजिए। कितने समय के भीतर भरा जाएगा संविधान के अनुसार? तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा बी छह मास यानी छह माह, ठीक है। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? ठीक है, किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? ए राज्यों के राज्यपाल, बी उच्च न्यायालयों के मुख्य एवं अन्य न्यायाधीश, सी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य एवं अन्य न्यायाधीश और डी उपराष्ट्रपति। तो जल्दी से आपको बताना है कि राष्ट्रपति द्वारा कौन नियुक्त नहीं किया जाता है। एबीसीडी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है ये।
तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा उपराष्ट्रपति, संसद के सदस्यों द्वारा होता है, ठीक है। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन लेते हैं। भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार है, मतलब कितने आपात अधिकार हैं, ठीक है। ए चार प्रकार के, बी दो प्रकार के, सी पांच प्रकार के और डी तीन प्रकार के, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार हैं कितने प्रकार के? ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। 28 नंबर क्वेश्चन का क्या हो सकता है आंसर? तो सभी लोग जानते होंगे ये तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। इसका आंसर होगा डी, ठीक है। 29 नंबर क्वेश्चन लेते हैं। तो चलिए 29 नंबर क्वेश्चन लेते हैं। वित्तीय आपात स्थिति घोषित की जा सकती है, ए अनुच्छेद 360 लागू करके, बी अनुच्छेद 361 लागू करके, सी अनुच्छेद 370 लागू करके और डी अनुच्छेद 371 लागू करके। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए, जल्दी से आप अपना आंसर टाइप कीजिए। 29 नंबर क्वेश्चन के लिए क्या होगा आपका आंसर? फिर उसके बाद लास्ट क्वेश्चन लेंगे हम 30 नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा ए अनुच्छेद 360, ठीक है। और एक चीज और बता दें, वित्तीय आपात पीसीएस में ये क्वेश्चन आया था कि कौन सा राष्ट्रीय आपात है जो अभी तक लागू नहीं हुआ है, ठीक है। तो यही है 360 में है ये वित्तीय आपात, ठीक है। तो चलिए 30 नंबर क्वेश्चन लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन है हमारे प्रैक्टिस सेट का। और नेक्स्ट मैं सेट जल्दी से लेके आऊंगा। और जिन लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया प्लीज प्लीज लाइक अस, वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। लास्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचित के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? आपको बताना है कि फिर से निर्वाचित होने के लिए भारत का राष्ट्रपति कितनी बार खड़ा हो सकता है? ए एक बार, बी दो बार, सी तीन बार और डी जितनी बार चाहे। तो ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए, ठीक है। फिर आ, मैं इसका आंसर बताने से पहले एक चीज मैं बता दूं, अमेरिका में आ, जो ओबामा थे, ओबामा दो बार रह चुके हैं और वहां यही नियम है कि दो बार से अधिक आप नहीं आ, खड़े हो सकते, ठीक है। तो आपको बताना है कि हमारे देश में क्या है, ठीक है। ए बी सी डी में से आप अपने आंसर टाइप कीजिए। तो चलिए बता दें इसका आंसर होगा डी, जितनी बार चाहे वो पुनर्निर्वाचित होने के लिए खड़ा हो सकता है, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये प्रैक्टिस सेट आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आप कमेंट करके अपने फीडबैक जरूर दीजिएगा इस प्रैक्टिस सेट के बारे में कि आपको हमारा प्रैक्टिस सेट कैसा लगा। आपके कुछ भी सुझाव हो, कुछ भी सजेशंस हो, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं पूरा देखता रहता हूँ, ठीक है। और हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे मैं कोई भी प्रैक्टिस सेट लेके आऊँ तो उससे आपकी अच्छी से प्रैक्टिस हो सके। धन्यवाद।